नमस्कार, Sansad TV में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रतिबिंब शर्मा और आप देख रहे हैं कैबिनेट दिस वीक, जिसमें हम बात करेंगे केंद्रीय कैबिनेट द्वारा लिए गए दो फैसलों की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में रक्षाबंधन और ओणम पर देशवासियों को बड़ा तोहफा देते हुए LPG Cylinder की कीमत में दो सौ रुपये की कमी करने का फैसला लिया गया है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को दो सौ रुपये का अतिरिक्त फायदा मिलेगा। उन्हें पहले से ही सब्सिडी के रूप में दो सौ रुपये मिल रहे हैं। इस तरह अब उनके खाते में चार सौ रुपये की सब्सिडी आएगी। सरकार ने जल्द ही निर्धन परिवारों की पिचहत्तर लाख महिलाओं को प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के नए कनेक्शन का वितरण शुरू करने का भी निर्णय लिया है। देश में घरेलू LPG गैस उपभोक्ताओं की संख्या तकरीबन इकतीस करोड़ है, जिसमें नौ करोड़ साठ लाख प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना लाभार्थी परिवार शामिल हैं।
ओणम और रक्षाबंधन के इस पावन अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने निर्णय लिया है कि 200 रुपया गैस Cylinder के दाम कम किए जाएंगे। सभी उपभोक्ताओं के लिए 200 रुपये दाम कम होंगे। और आज मैं कहना चाहता हूं, जब हम 2014 में आए थे, मोदी जी के नेतृत्व में सरकार बनी, तब देश में मात्र साढ़े चौदह करोड़ लोगों के पास रसोई गैस का Cylinder था, डोमेस्टिक LPG. आज वो बढ़कर 33 करोड़ हुए हैं, जिनमें से 9 करोड़ 60 लाख उज्ज्वला गैस Cylinder जो हमने मुफ्त में गैस कनेक्शन दिए थे, और उज्ज्वला गैस योजना वालों को 200 रुपया सब्सिडी पहले ही मिलती है। तो सभी उपभोक्ताओं को जो डोमेस्टिक गैस Cylinder यूज करते हैं उसका दाम 200 रुपये कम कर दिया गया है। रक्षाबंधन पर देश भर की बहनों के लिए एक बहुत बड़ी सौगात नरेंद्र मोदी जी ने दी है। दूसरा मैं कहना चाहता हूं, ये 75 लाख जो नए कनेक्शन और मिलेंगे, ये जो कुछ परिवार रह गए थे उनको भी, या कईयों के नए राशन कार्ड बनते हैं, कई नए परिवार, बेटे की शादी होगी तो नया परिवार बनता है, तो उनके लिए भी ऐसी सुविधा उपलब्ध होगी।
हम आपको बता दें कि प्रधानमंत्री ने ट्वीट करके कहा कि गैस की कीमतों में कटौती होने से हमारी बहनों का जीवन और आसान होगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि रक्षाबंधन का पर्व हमारे परिवार में खुशियां बढ़ाने का दिन होता है और हमने अपनी तरफ से प्रयास किया है खुशियां बांटने का। पूरे विषय को बहुत बारीकी से समझने की कोशिश करेंगे पंकज जैन जी से, जो सचिव हैं Petroleum और प्राकृतिक गैस मंत्रालय भारत सरकार। पंकज जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
हम देख रहे थे कि तकरीबन पाँच महीने से गैस के दाम स्थिर थे, अचानक इतना बड़ा फैसला लिया गया और अचानक हमें नज़र आ रहा है इस फैसले को बहुत ही सोच समझकर कैलकुलेशन के बाद लिया गया होगा। तो इस बड़े फैसले के पीछे एक मोटी और बड़ी वजह क्या थी?
ये फैसला कैबिनेट द्वारा जो लिया गया है, एक निर्णायक फैसला और बहुत जिसके परिणाम काफ़ी समय हमें दिखेंगे। आगे की सोच है इसमें दर्शाती है, जो ये देख रही है कि हमें अगले कुछ महीने तक जिस तरह से गैस के दाम हमें स्थिर रखने हैं और साथ में लाभ भी देना है आम आम नागरिक को, उन सबको देखते हुए, उन सबके मद्देनज़र गैस के दाम दो सौ रुपये कम किए गए हैं, सब उपभोक्ताओं के लिए कम कम किए गए हैं। तो इसी तरह अगर हम कहें तो अगर आप दिल्ली में हैं, अगर अभी आप जब एक गैस Cylinder खरीदते थे जो ग्यारह सौ तीन रुपये आप देते थे, अब जब आप गैस खरीदेंगे तो आप नौ सौ तीन रुपये देंगे। और अगर आप उज्ज्वला के लाभार्थी हैं तो नौ सौ तीन रुपये देने के बाद दो सौ रुपये जो आपके खाते में पहले आते थे वो विधिवत अभी भी उसी तरह आते रहेंगे। तो ये बड़ा फैसला है जो लिया गया है।
आपने ये उज्ज्वला के लिए बताया कि विधिवत दो सौ रुपये जो आते रहते थे वो अभी भी आएंगे, लेकिन शायद ऐसा एक संदेश जा रहा है कि अब 200 की जगह 400 रुपये खाते में आएंगे, तो क्या स्थिति क्या है स्पष्ट तौर पर?
स्पष्ट तौर पर लाभ जो उज्ज्वला के लाभार्थी को मिल रहा है वो चार सौ रुपये है, लेकिन दो दो अलग अलग उसके हिस्से हैं, दो अलग अलग भाग हैं।
जी
चार सौ का जो आपको लाभ मिला, पहले तो दो सौ रुपये आपने शुरू में ही कम दिए, आप ग्यारह सौ तीन की जगह नौ सौ तीन रुपये दे रहे हैं, तो वहां आपको दो सौ का लाभ मिला। और जो आपके खाते में आएंगे वो दो सौ रुपये ही आते रहेंगे जैसा पहले आ रहे थे। लेकिन कुल मिला के जिस सामान के लिए आपकी कुल लागत नौ सौ तीन आ रही थी, अर्थात पहले आ रही थी ग्यारह सौ तीन और दो सौ रुपये आपके खाते में, उसी सामान की अब लागत नौ सौ तीन की जगह सात सौ तीन हो गई है। लेकिन जो आपको चार सौ का लाभ मिला वो शुरू में दो सौ जब आपने खरीदा तब कम आपने दिए और बाकी दो सौ आपके खाते में आए।
जी, तो ये देश भर में अलग अलग राज्यों में अलग अलग शहरों में समान रूप से दो सौ रुपये का लाभ सीधे तौर पर उपभोक्ताओं को होने वाला है।
जी हाँ, क्योंकि ग्यारह सौ तीन का जो दाम है वो दिल्ली का दाम है। हर शहर में थोड़ा सा ऊपर नीचे दाम होता है, जहां पर जो भी दाम है आप सीधा सीधा वहां पर दो सौ रुपये कम कर लीजिए, क्योंकि ये इश्यू प्राइस मतलब जिस दाम पर LPG डीलर Cylinder इश्यू करता है वही दाम दो सौ रुपये कम हो गया। जो भी दाम आपके शहर में, आपके गांव में, आपके देहात में जो दाम था वो दो सौ रुपये कम हुआ है।
जी जी, अब सवाल ये उठता है कि दो सौ रुपये दाम कम किया गया, करोड़ों हमारी संख्या है जो LPG Cylinder का इस्तेमाल करती हैं, कितना खर्चा आएगा इस पर और इस खर्चे का वहन कैसे किया जाएगा, या फिर इस खर्चे को कहीं और से जो है निकालने का प्रयास भी सरकार कर सकती है?
इस पर कितना खर्चा आएगा इसका अनुमान लगाना अभी कठिन है। क्यों कठिन है?
जी।
क्योंकि जो LPG है इसको हम प्राय अधिकतर हम आयात करते हैं। आयात जिस तरह करते हैं, जो इसका LPG का दाम होगा, अभी हमारे हमें उसके विषय में मालूम नहीं है कि आगे चलकर नवंबर महीने में, दिसंबर महीने में, जनवरी में, फरवरी में क्या अंतर्राष्ट्रीय इसका दाम होगा। दाम चाहे कुछ भी हो, सरकार ने जो दो सौ रुपये का इसका जो एक दाम कम किया है, जो हमने अपनी तरफ से कम किया है सरकार ने, इसमें साल खत्म होने के बाद हम गणित देखेंगे इसका बैठकर कि कहीं इसमें नुकसान हुआ होगा, कहीं फायदा हुआ होगा, तो ऑयल कंपनीज के साथ मिलकर इसमें गणित देखा जाएगा और उस समय ही यह फैसला करना उचित होगा जब हमारे पास पूरे आंकड़े होंगे कि कितने Cylinder का कंजम्पशन हुआ, कितने कितने उपभोक्ताओं ने कितने Cylinder लिए, हर महीने कितने दाम रहे अंतर्राष्ट्रीय, और हमने अगर इस एक फिक्स रेट पर, एक ही कीमत पर हमने अगर Cylinder बेचे हैं, तब उसमें कितना फायदा, कितना नफा, कितना नुकसान हुआ, ये तो तब देखा जाएगा। तो अभी इसमें ये कहना, ये अनुमान लगाना कि हर महीने कितना फायदा होगा या कितना कॉस्ट आएगा, ये ये अभी मुश्किल है, ये अभी कहना मुमकिन ही नहीं है।
जी, एक इस बड़े फैसले के साथ एक और फैसला जुड़ा हुआ है। निर्धन परिवारों की 75 लाख महिलाओं को भी इस लाभ से जोड़ा जाएगा। उसका निर्णय कैसे होगा, वो कैसे तय होंगे वो 75 लाख नाम या फिर महिलाएं, उसके लिए क्या कोई मैकेनिज्म है, कोई जो है सिस्टम ईजाद किया गया है क्या?
देखिए, इसका भी एक सिस्टम आज अभी नहीं है, यह सिस्टम काफ़ी पहले से है। आप अपने डीलर के पास जाकर, जो भी आपके इलाके में LPG डीलर है, वहां पर आप दरखास्त दे सकते हैं। ऑयल कंपनी के माध्यम से ये दरखास्त देखी जाती हैं। अभी भी हमारे पास कई ऐसी एप्लीकेशंस हैं, कई ऐसी अर्जियां हैं, दरखास्त हैं, जिन पर अभी तक हम कनेक्शन नहीं दे पाए थे, और हमें उम्मीद है इस फैसले के बाद और भी ऐसे ऐसी गृहिणियां या ऐसे घर आएंगे जिन्हें इस कनेक्शन की ज़रूरत होगी। वो अपनी दरखास्त, अपनी एप्लीकेशन दें, इसका वेरिफिकेशन करके ये पिछहत्तर लाख जो नए कनेक्शन मंजूर हुए हैं उसी के तहत हम इनको कवर कर पाएंगे।
जी जी, जब उज्ज्वला योजना शुरू की गई थी तो उसके पीछे एक बड़ा मकसद ये भी था कि जो है माताओं और बहनों के लिए खाना बनाना थोड़ा सा आसान हो जाए, रसोई घर में काम करना थोड़ा सा सरल हो जाए। साथ ही साथ सरकार की मंशा ये भी थी कि उनका स्वास्थ्य भी थोड़ा सा उसकी तरफ भी ध्यान दिया जाना चाहिए, क्योंकि चूल्हे से लकड़ी जलाकर जब खाना बनाया जाता है तो धुआं उठता है, उससे फेफड़ों की बीमारी हो जाती है, आंखों की बीमारी हो जाती है। तो जो 75 लाख महिलाओं को प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के नए कनेक्शन वितरित करने का जो निर्णय लिया गया है कैबिनेट के द्वारा, क्या वो स्वास्थ्य के परिदृश्य से भी महत्वपूर्ण हो जाता है कहीं ना कहीं?
बेहद बहुत ही जरूरी है ये जो आपने एक जो आप मुद्दा सामने लाए हैं, क्योंकि अभी अगर हम देखें तो उन रसोई में खाना तो अभी भी बन रहा है, लेकिन उस रसोई में खाना किस तरह से बन रहा है, वो गोबर के उपले, कोयला या लकड़ी या कहीं से कुछ भूसा मिला या कोई ऐसी चीज मिली जिसे जलाकर और उससे धुआं होता है, उससे खांसी होगी और उससे स्वास्थ्य पे बहुत ही नुकसान उसका होगा। इन सबको देखते हुए जो एक आज का ईंधन है, LPG आज का ईंधन है, और हमें सबको इसका अनुभव रहा है कि LPG में ना कोई धुआं है ना कालिक है, और ये सरलता से हमें मिल भी जाता है। इसके लिए लोगों को दूर दूर तक पैदल जाकर अपने सर पे गट्ठर लाने नहीं पड़ते हैं, ये सब नहीं करना पड़ता है। जो जंगलों में जाकर पेड़ काटने का काम, कुछ टहनी काटने का काम, ये सब खत्म हो जाता है। तो ये सरलता भी है इसमें, और इसमें स्वास्थ्य के जो लाभ हैं ये बेहद हैं। तो इसलिए 9.6 करोड़ घरों में जब उज्ज्वला दिया जा चुका है, अब और 75 लाख घरों में उज्ज्वला पहुंचेगा। और ये ऐसे 75 लाख घर हैं जो पुराने ईंधन का इस्तेमाल कर रहे थे और पुराना ईंधन के हम बदलाव करके नया ईंधन ला रहे हैं, जिससे धुआं रहित रसोई और बेहतर स्वास्थ्य, ये हमें दोनों लाभ मिल रहे हैं।
तो ये लाभ जो है दो सौ रुपये का फ़ायदा जो सीधे तौर पर सरकार ने दिया है LPG कनेक्शन पर, गैस Cylinder पर, तो ये तत्काल मिलना शुरू हो जाएगा दो सौ रुपये का लाभ, या उसके लिए भी तारीख कोई नियत की गई है?
इसकी तारीख जो नियत की गई थी वो 30 अगस्त थी। तो 30 अगस्त माने बीता हुआ कल, उस दिन से जितने हमारे Cylinder इश्यू हो रहे हैं वो नए रेट पर, अर्थात दो सौ रुपये कम के रेट पर इश्यू हो रहे हैं।
जी जी। आ, ये आ, एक एक आ, फैसला लगता है देखने में आ, कि दो सौ रुपये LPG गैस गैस पर कम कर दिए गए हैं, लेकिन क्या ये हमारी जो पिछले हम दिनों देख रहे थे बरसात की वजह से, मानसून की वजह से या बाढ़ की स्थिति की वजह से देश के अलग अलग क्षेत्रों में महंगाई में थोड़ा सा इजाफा हुआ था। महंगाई को कम करने के लिए फाइनेंस मिनिस्ट्री भी काम कर रही है, साथ ही साथ आरबीआई का भी लक्ष्य है कि किस तरीके से महंगाई को काबू में रखा जाए। तो उस परिप्रेक्ष्य में भी क्या LPG Cylinder के दाम करना महत्वपूर्ण हो जाता है?
देखिए, सरकार की तो हमेशा कोशिश ये रही है कि महंगाई नियंत्रण में रहे और उसके लिए जो भी कदम है वो सरकार उठा रही है और ऐसे कई कदम सबके सामने हैं, सबको विदित हैं। LPG एक ऐसा ईंधन है जो अगर हम बात करें तो हर घर में लगभग LPG का इस्तेमाल होना और हर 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 घर का खर्चा लगता है LPG पर। इसका आपको परिणाम उस पर मुद्रास्फीति की महंगाई पर आपको फौरन दिखेगा कि इससे महंगाई और नियंत्रित होगी।
जी जी। अब ईंधन के दूसरे स्रोत पर जाने लगे थे लोग, क्योंकि लगातार गैस के दाम बढ़ रहे थे, तो दूसरे स्रोत क्या हो सकते हैं खाना पकाने के, उस पर लगातार जो है विचार कर किया जा रहा था आम लोगों के द्वारा। और सरकार भी लगातार इस पर जोर दे रही थी कि इन ईंधन के आयात को कैसे कम किया जाए या फिर दूसरे देशों पर ईंधन की जो हमारी जो है उपलब्धता पर निर्भरता है उसको कैसे कम किया जाए। लेकिन सरकार का वो प्रयास कहीं ना कहीं भी उसको यू टर्न की तरफ नहीं जाना पड़ेगा। ईंधन की उपलब्धता जो है, आपने पहले भी कहा कि हम लोग जो है LPG आयात करते हैं, तो उस परिप्रेक्ष्य में क्या कुछ और दूसरा कोई रास्ता अख्तियार करेगी सरकार?
देखिए, ईंधन कई तरह के हैं। अगर हम पेट्रोल का देखें तो पेट्रोल में हम Ethanol डाल रहे हैं। Ethanol में बारह परसेंट, बारह प्रतिशत हम इस साल पहुंचेंगे, बारह दस प्रतिशत हम कर चुके हैं पिछले साल। तो जहां हमने दस प्रतिशत किया तो उतना ही हमारा जो बाहर से आयातित तेल है वो दस प्रतिशत उसी, उसी अनुपात में उसी तरह कम हुआ है। इसी तरह अभी भी हमारे प्रयोग चल रहे हैं कि क्या LPG में हम कोई ऐसी चीज मिला सकते हैं Ethanol की तरह जिससे हमें LPG का जो आयात करना है वो कम हो सके। लेकिन ये अभी अनुसंधान चल रहा है, ये इसके इसके क्या नतीजे निकलेंगे ये सबके समक्ष आएंगे। लेकिन साथ साथ ये भी एक समझने की चीज है कि ये दोनों चीज अलग-अलग नहीं देखी जा सकती, हमें दोनों चीज साथ-साथ करनी है। जितना हमारा LPG का घरों में इस्तेमाल हो रहा है वो बढ़ना चाहिए। अगर अभी एक उज्ज्वला का लाभार्थी साल के चार Cylinder लगभग तीन दशमलव सात Cylinder लेते हैं तो दाम कम होने से उनको भी ये उम्मीद होगी कि अब वो अपनी जो थोड़ा बहुत भी लकड़ी पर भरोसा कर रहे थे या कोयले पर भरोसा कर रहे थे या उपला इस्तेमाल कर रहे थे वो भी कम हो, गैस पे ज़्यादा इस्तेमाल हो। और हम साथ-साथ जितनी मात्रा में हम आयात करते हैं, अगर हम कुछ लोकली प्रोड्यूस्ड चीज़ उसमें लगा सकें, उसमें ब्लेंड कर सकें, तो हमारा आयात भी उस हिसाब से कम होंगे। दोनों चीज़ साथ-साथ चलेंगी।
साथ साथ चलेगी। लेकिन जैसा आपने कहा कि जब चीज़ें सस्ती हो जाती है तो उसका इस्तेमाल भी बढ़ जाता है और गैस Cylinder के दाम दो सौ रुपये, दो चार रुपये भी नहीं बल्कि दो सौ रुपये कम कर दिए गए हैं। तो जो दूसरी तरफ जा रहे थे, दूसरे स्रोतों की तरफ जा रहे थे, अब LPG गैस का इस्तेमाल और ज़्यादा बढ़ा देंगे। और आपने भी इस बात पर इशारा किया है कि जो आयात किया जाता है LPG का, गैस का, वो आयात किस तरीके से नियंत्रित रखा जाए, वो एक चुनौती होगी सरकार के सामने। उस चुनौती से पार कैसे पाया जा सकता है, उसका कोई ब्लूप्रिंट अभी तक कुछ तैयार किया गया है, उस पर विचार किया जा रहा है?
जैसा मैंने अभी बताया, उस पर अनुसंधान चल रहा है। एक जिसको हम रिन्यूएबल डाइमिथाइल ईथर कहते हैं, डीएमई, इस पे अभी हमारे प्रयोग चल रहे हैं कि क्या ये ब्लेंड हो सकती है LPG में। तो अगर अगर ये प्रयोग हमारे सफल होते हैं तो इन, इसमें भी हम ब्लेंडिंग के बारे में आगे सोच सकते हैं, लेकिन अभी जल्दी होगा कुछ कहना इस बारे में, क्योंकि ये एक नई टेक्नोलॉजी है, नई नई तकनीक है, एक नया प्रयोग है।
आपने अभी Ethanol का जिक्र किया और शायद कल ही की बात है, केंद्रीय मंत्री गडकरी जी ने पूर्ण Ethanol मिश्रित पेट्रोल से वाहन चलाने का एक उदाहरण सेट किया है देश के सामने। तो माना जाए कि अगर पेट्रोल में ये प्रयोग सफल हो जाता है तो पेट्रोल की बचत तो होगी ही होगी, साथ ही साथ पेट्रोल के आयात पर जो दूसरे देशों पर हमारी निर्भरता है वो भी थोड़ी कम हो जाएगी।
जी हाँ, बिल्कुल होगी, क्योंकि अगर हम कुछ और देशों का उदाहरण लें, ब्राज़ील जैसे देश जहाँ पर 30 प्रतिशत Ethanol की ब्लेंडिंग अभी है, और अगर आप वहाँ गाड़ी ऐसी गाड़ियाँ हैं कि जिसमें आप सिर्फ 15 परसेंट पेट्रोल और पचासी प्रतिशत Ethanol डाल के भी गाड़ी आपकी चलेगी, बढ़िया से चलेगी। तो और देश कर सकते, कर चुके हैं, हम भी इसमें काफ़ी अग्रसर हैं।
जी, आपने समय निकाला पंकज जी और बहुत सारे बिंदुओं पर प्रकाश डाला इस बड़े फैसले पर जो कि LPG गैस Cylinder के दाम दो सौ रुपये तक करने का फैसला लिया है कैबिनेट ने, उसके बारे में आपने बहुत बारीकी से जानकारी दी। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए, बातचीत करने के लिए।
नमस्कार, धन्यवाद जी, नमस्कार।
पूरा देश चंद्रमा पर मिशन चंद्रयान-3 की सफलता का जश्न मना रहा है। केंद्रीय कैबिनेट भी इस खुशी में शामिल हुआ। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने चंद्रयान-3 मिशन के तहत चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग की सराहना करते हुए मंगलवार को एक प्रस्ताव पारित किया।
पूरा देश चंद्रमा पर मिशन चंद्रयान-3 की सफलता का जश्न मना रहा है। केंद्रीय कैबिनेट भी इस खुशी में शामिल है। कैबिनेट हमारे वैज्ञानिकों की इस ऐतिहासिक उपलब्धि की सराहना करती है। ये सिर्फ हमारी स्पेस एजेंसी की ही सफलता नहीं है, बल्कि भारत की प्रगति और ग्लोबल स्टेज पर हमारी ताकत का प्रतीक है। कैबिनेट इस बात का स्वागत करती है कि अब 23 अगस्त को नेशनल स्पेस डे के तौर पर मनाया जाएगा। कैबिनेट इसरो के इस प्रयासों के लिए बहुत बहुत बधाई देती है। हमारे वैज्ञानिकों के निरंतर प्रयासों की वजह से भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के समीप उतरने वाले दुनिया का पहला देश बन गया है। चंद्रमा पर उतरना और वो भी पूर्व निर्धारित पैरामीटर्स पर पूरी तरह खरा उतरते हुए अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है। तमाम चुनौतियों को पार करते हुए चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के समीप उतरना इस भावना का प्रतीक है कि कैसे हमारे वैज्ञानिक ज्ञान की खोज के लिए हर सीमा के पार कर जाने के लिए तैयार रहते हैं। प्रज्ञान रोवर के द्वारा हमें जो जानकारियों का खजाना मिल रहा है उसे हमारे ज्ञान में वृद्धि होगी, नई खोज का मार्ग बनेगा और चंद्रमा के रहस्य को समझने और उसे भी पार जाने में मदद मिलेगी।
जी हाँ, कैबिनेट के प्रस्ताव में कहा गया कि इस मिशन की सफलता अंतरिक्ष क्षेत्र में भारत की वैज्ञानिक उपलब्धि से कहीं ज़्यादा है। देश की उन्नत सोच, आत्मनिर्भरता और वैश्विक मंच पर उभरते नये भारत का प्रतीक है। कैबिनेट इस बात का स्वागत करती है कि अब 23 अगस्त को नेशनल स्पेस डे के तौर पर मनाया जाएगा। मंत्रिमंडल की बैठक के बाद सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने स्थिति को स्पष्ट करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में चंद्रयान-3 मिशन की सफलता के कारण भारत की बड़ी उपलब्धि पर इसरो और वैज्ञानिकों की सराहना की जाती है। ये हम आपको बता दें कि लैंडर विक्रम से निकलकर रोवर प्रज्ञान ने चंद्रमा पर काम करना शुरू कर दिया है। वहां से लगातार चित्र भेज रहा है और हम ये भी बता दें कि रोवर प्रज्ञान ने लैंडर विक्रम का चित्र भी कल उपलब्ध करवाया है, जिसको इसरो ने सबके साथ साझा भी किया है। कैबिनेट दिस वीक में आज के लिए इतना ही। कैबिनेट दिस वीक में आपसे फिर भेंट होगी। फिलहाल मुझे आज्ञा दीजिए, लेकिन देखते रहिए Sansad TV. नमस्कार।